नमस्कार, आप देख रहे हैं बिजनेस टुडे बाजार, मैं हूं हर्ष शर्मा। मार्केट रेगुलेटर सेबी ने निवेशकों को एक बड़ी राहत दी है। अगर आप शेयर मार्केट और म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्ट करते हैं तो इस खबर को गौर से सुनिएगा। सेबी ने डीमैट और mutual funds account holders के लिए nomination की जो तय तारीख है उसको आगे बढ़ा दिया है। nomination जोड़ने की जो नई तारीख क्या होगी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल बिजनेस टुडे बाजार को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अभी तक डीमैट और म्यूचुअल फंड अकाउंट होल्डर्स के लिए nomination की जो आखिरी तारीख थी वो 31 दिसंबर 2023 थी, लेकिन अब nomination का जो विकल्प चुनने के लिए आपको 30 जून 2024 तक का समय मिल गया है, यानी कि आखिरी डेडलाइन जो है वो 30 जून अब होगी। अब ऐसे में सवाल उठता है कि ये फैसला सेबी ने क्यों लिया। सेबी ने अपने सर्कुलर में कहा है कि बाजार पार्टिसिपेंट्स से मिले आवेदनों को देखते हुए निवेशकों की सुविधा के लिए डीमैट खातों और म्यूचुअल फंड फोलियो के लिए nomination की आखिरी तारीख को 30 जून 2024 तक बढ़ाने का फैसला किया गया है। इसके साथ ही सेबी ने एसेट मैनेजमेंट कंपनियों, डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट्स और रजिस्ट्रार एवं ट्रांसफर एजेंटों से डीमैट खाता धारकों और म्यूचुअल फंड्स यूनिट जो निवेशक हैं उनको हर पंद्रह दिन में ईमेल या एसएमएस भेजकर nomination करने या फिर इससे बाहर निकलने के बारे में इंफॉर्मेशन देने के लिए साफ तौर पे कहा गया है। अब यहाँ पर अगला सवाल उठता है कि अगर इस बार आपने जो डेडलाइन मिस कर दी, अगर आप डेडलाइन चूकते हैं तो फिर सेबी किस तरीके की कार्रवाई कर सकता है, तो इस चीज़ को बहुत ध्यान से सुनेगा। हालांकि ये पहली बार नहीं हुआ है, लेकिन जब समय सीमा बढ़ाई गई हो, लेकिन इससे पहले 30 सितंबर को समय सीमा बढ़ाई गई थी, डेडलाइन बढ़ाई गई थी और फिर 31 दिसंबर को इसकी डेडलाइन बढ़ाई गई थी। लेकिन अब जो 30 जून को जो आखिरी डेडलाइन की गई है, अगर इसमें आप इन नियमों को नहीं फॉलो करते तो क्या हो सकता है। तो निवेशक समय समय पर अपना पूरा नामांकन करने में अगर जो विफल रहते हैं तो उनकी मैं बता दूं उनके साथ क्या हो सकता है। तो देखिए, demat account जो है आप अगर करते हैं तो जो भी आप म्यूचुअल फंड्स या फिर डीमैट खाते में जो भी आप इन्वेस्टमेंट होगा वो फ्रीज हो जाएगा, आपका पूरे तरीके से फ्रीज हो जाएगा। यानी कि इसका मतलब ये हुआ, nomination प्रक्रिया में आपने इस बार जो भी इन्वेस्टमेंट किया हुआ है उसके ज़रिए आप अपने जो म्यूचुअल फंड्स की या फिर जो भी पैसा है उसकी निकासी नहीं कर पाएंगे, यानी पैसों को निकाल नहीं पाएंगे। तो ये नियम को ध्यान रखिए। 31 जून मैं आपको बता दिया आखिरी तारीख है। अगर आप इस नियम को नहीं करते, नॉमिनेट, nomination नहीं बनाते हैं, नॉमिनेट नहीं करते हैं, तो फिर आप ना पैसा जो है वो आपका पैसा जो है एक तरीके से वो जो पूरे पोर्टफोलियो में फ्रीज हो जाएगा और उसमें आप निकासी विड्रॉल नहीं कर पाएंगे। तो कैसी लगी वीडियो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बिजनेस टुडे बाजार के साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।